Hello my friends, welcome back to our channel इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं सब्री जैनती पर निबंध तो चलिए दोस्तों लिखना शुरू करते हैं सब्री जैनती हिंदू समुदाय दुवारा मनाया जाने वाला एक महत्वपूर्ण तेवहार है हिंदू परानी कथाओं में इस जैनती का अत्यधिक महत्व है यह जैनती हर साल फार्गुन कृष्ण परक्ष सब्तिमी तिथी को मनाया जाता है सब्री भगवान राम के परम भग्त थी हिंदू महाकावी रमायन के अनुसार उन्होंने भगवान राम से मिलने के लिए वर्सों तक उचुक्ता से इंतिजार किया था वह उन्हें अपना दिव्य गुरू मानती थी जब राम उनके निवास पर गए तो सब्री ने उन्हें फल वह बेर खाने को दिये थे सब्री ने बेर का मिठा सुनिशित करने के लिए बेर को चखे थे जो उनकी अत्यधिक भगती और इमंदारी का भाव था सब्री जैनती पर भगत भगवान राम के प्रती उनकी अटूट आस्था और भगती का श्मरन करते हैं भगत उपवास रखते हैं और प्रात्ना करते हैं भगत उनसे अशिरवात पाने के लिए धार्मे कनिश्ठानों में भाग लेते हैं सब्री की कहानी लोगों को उनकी समाजिक इस्थिती या पस्थितियों की परवा किये बना समर्पन और दिल की परित्रता के साथ अपने विश्वास को आगे बढ़ाने के लिए प्रेजित करती हैं या तेवार किसी की अध्यात्मिक यात्रा में भगती, सादगी और परित्रता के महत्तों पर जोर देता है सबरी जयनती लोगों को अध्यात्मिक पूर्ति की तलास में भगती और निश्वा सेवा के मार्ग पर चलने के लिए प्रोचाहिट करती है पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद Best of Luck